प्रॉब्लम 39 देखो बच्चो Ratio of Kinetic Energy to Total Energy किसी इलेक्ट्राउन का बोहर ओर्बिट में Hydrogen के बारे में पूछ रहा है न दो formula लिख देता हूँ मैं आप लोगों को समझ में आ जाएगा Kinetic energy का formula होता है ZE square divided by 8 pi epsilon और R का square ये प्लस में होती है हमेशा और टोटल energy का formula होता है पहली बात तो minus में आएगा और ये copy करना होता है अपन को 8 pi epsilon और ये हो जाएगा R का square कोई भी कह सकता है सर इनका ratio लेंगे तो 1 is to minus 1 होगा option number 3 का सही होना चाहिए और ऐसा अपन लिखते भी थे हमेशा kinetic energy equals to negative of total energy ऐसा कुछ पढ़ते हैं अपन या magnitude बोल देते हैं तो दोनों के सेम हो जाते हैं और बहुत दुनिया वर की बाते हैं अपन करते हैं ठीक है इस तरह से ध्यान रखें इसका option 3 है 1 is to minus 1 आई आगे बढ़ते हैं क्वावब्स